नमस्कार दोस्तों, गरीब पैदा होना या ना होना आपके बस की बात नहीं है, मगर मैं एक बात कहे बिना नहीं रहूंगा। यदि आप गरीब रहकर ही पूरी जिंदगी, ध्यान से सुनिएगा, पूरी जिंदगी गरीब रहकर ही गरीब ही मर जाते हैं तो मैं मानता हूं कि आपने कुछ नहीं किया। आप में कुछ करने का जुनून होना चाहिए। garibi को आप मिटा सकते हैं, garibi को आप हताश कर सकते हैं। उदास होने की, निराश होने की कोई जरूरत नहीं है। यदि आप एफर्ट्स करें तो आप garibi को मिटा सकते हैं। अब बात आती है कि Garib kyon hota hai, क्या कारण है आपकी garibi होने के। कभी आपने सोचा है? एक कागज पेन लीजिए, लिख लीजिए कि ये ये कारण है आपकी garibi होने के, गरीब होने के। उन कारण को नोट कीजिए। सबसे पहले सोचो कि आप गरीबी के रहने के क्या कारण हैं। दूसरी बात, आपको यह लिखना चाहिए कि कैसे garibi से बाहर आ सकता है, मैं कैसे garibi से बाहर आ सकता हूं, वो कौन-कौन से कारण हैं जिनके कारण मैं garibi से बाहर आ सकता हूं, वो कौन-कौन लोग हैं जो मुझे garibi से बाहर ला सकते हैं, वो कौन-कौन से बिजनेस हैं जो मुझे garibi से बाहर ला सकते हैं, और कैसी परिस्थितियां बनाऊं कि मैं garibi से बाहर आ जाऊं। इसके साथ आपको सोचना चाहिए कि वह कौन से खर्चे हैं जो आप कर रहे हैं तो भी काम चल रहा है और नहीं करें तो भी काम चल रहा है। जो एसेंशियल खर्चे, जो एसेंशियल एक्सपेंसेस आप बिना सोचे समझे कर रहे हैं, बिना कोई दिमाग लगाए कर रहे हैं, उनको बंद करके भी आप garibi से बाहर आ सकते हैं। लिख लीजिए उन खर्चों को, लिख लीजिए उन एक्सपेंसेस को। garibi से बाहर आते एक दो साल लगेंगे आपको, मगर आप garibi से बाहर आ जाएंगे। मगर लिखना पड़ेगा आपको। खाली दिमाग में एक बार सोच लिया, दो बार आपने कुछ कर लिया और दिमाग से बात निकाल देंगे तो कुछ नहीं होगा। वह कौन से अंधविश्वास हैं, ध्यान से सुनिएगा, वह कौन से अंधविश्वास हैं जो आप उनको मानते हैं और उन पर पैसा खर्च करते हैं, चाहे जहां बिना सोचे समझे। एक आदमी के एक भैंस थी, <clears throat> भैंस ब्याने का वक्त आ गया था, परेशान हो रही थी। उस आदमी ने कहा, हे महाराज, बालाजी महाराज, मेरी एक भैंस ब्या जाए, मैं तेरी सवामणी कर दूंगी। थोड़ी देर भैंस को और टाइम लग गया ब्याने में। दोबारा उसने कहा, हे महाराज, गुगा जी महाराज, मेरी ये भैंस ब्या जाए सकुशल, मैं तुम्हारी भी सवामणी कर दूंगा। ऐसे करते करते उसने सात सवामणी बोल दी। उस व्यक्ति की मिसेज ने पूछा, एक सवामणी में कितना खर्च लगता है? उसने कहा, पंद्रह हजार रुपए। सात में कितना लगेगा? उसने कहा, इतना लाख रुपए। तो बोले, भैंस कितने की है? बोले, पचास हजार की। बोले, बेवकूफ, तूने खर्चा इतने का बढ़ा दिया। तो इस तरह के काम मत कीजिए। भैंस का ब्याना दवाई के ऊपर निर्भर करता है, मेडिकल एड दिवाइए उसको। ये अंधविश्वास ले डूबेंगे आपको, गालियां मुझे भी देंगे आप, ये दादाजी कहां से क्या क्या लाते हैं पता नहीं, मगर मैं वही कहूंगा जो सत्य है। समय बचाना और पैसा बचाना दोनों बराबर हैं। क्या आप अपना फालतू समय अच्छे कामों में नहीं लगा करके खाली बुरी आदतों में या फालतू में निकालते हैं? काफी बार लोगों को पूछा है, पूछा जाता है, क्या कर रहे हो? बस वैसे ही टाइम पास कर रहे हैं। क्यों टाइम पास कर रहे हो भाई? क्या कमी है तुम्हारे पास? बहुत कुछ है तुम्हारे पास। टाइम पास करने की बात कहां से आ रही है? टाइम का उपयोग करो, सदुपयोग करो। Time is money. जिस आदमी ने ये फंडा समझ लिया उसके पास धन की कोई कमी नहीं है। और दोस्तों एक बात और कहूंगा, money is not everything but something. धन सब कुछ नहीं है, मगर इस संसार में सब कुछ धन के बिना होता भी तो नहीं। इसलिए पैसे को भी कुछ कम मत समझिए। आपके बच्चों को पढ़ाने के लिए पैसा चाहिए, आपको खाने के लिए पैसा चाहिए। पैसा खाया नहीं जाता है, मगर खाने वाली चीजें पैसे के बिना आती भी तो नहीं है। ये कटु सत्य है, मुंह मत मोड़िए इससे। कब तक बुलाते रहोगे आप, झूठ बोलते रहोगे?